नमस्कार, मैं हूं सुरभि भटेवरा और आप देख रहे हैं वेब दुनिया। हर साल छब्बीस जुलाई को कारगिल विजय दिवस मनाया जाता है। करीब दो महीने तक चले इस युद्ध के दौरान कई सैनिक शहीद हुए थे। कई सैनिकों ने इस देश को बचाने के लिए अपनी जान कुर्बान की थी। पाकिस्तान और भारत के बीच चले इस युद्ध के दौरान करीब पाँच सौ साठ सैनिक शहीद हुए थे और हर साल छब्बीस जुलाई को उनके इस खास दिन को याद किया जाता है। हालांकि नेता नगरी में तो इस दिवस को मनाया जाता है, लेकिन यूथ आज इस दिवस को लेकर कितना जानते हैं, कितना जागरूक है, सैनिकों के लिए उनके मन में क्या है, आइए सीधे उनसे जानते हैं।
फीलिंग्स क्या होगी ये आप इस चीज़ से पता कर सकते हैं कि मेरे जो दो ब्रदर हैं वो खुद बी एस एफ में हैं, है ना। और एक्चुअली मैं आपको सिर्फ एक दो वर्ड की बात बोलूँगी कि मेरी मम्मी से मेरे जो बड़े ब्रदर हैं उन्होंने एक बार बोला था कि मम्मी यदि आपके एक बेटा सैन मतलब सेना में जाए और वो बोले कि नहीं हमें तो दोनों बेटे दीजिए, नहीं तो हम, मैं हम, मतलब एक को भी नहीं लूँगा, तो मम्मी बोलती है कि हाँ मैं दोनों को भेज दूंगी। बस हमारे घर में सब देशभक्त हैं, बिल्कुल मतलब फुल भारत माता की जय वाले।
जी। अच्छा, अगर कभी बच्चे अगर जाना चाहे आर्मी में तो
मैं अपने बेटे को उसी के लिए तैयार कर रही हूँ। <laughs> आप उसकी हाइट देख लीजिए और आ, मतलब फुल यही है कि उसी के लिए तैयारी करवा रहे हैं।
डेफिनेटली। हाँ
अभी उसका टेंथ है, उसके ट्वेल्थ के बाद में सीधे आप तैयारी करो और जाओ।
जी
घर वगैरह सब छोड़ के अपने देश की सेवा कर रहे हैं, ठीक है ना। और मैं तो मुरैना भिंड से हूँ, तो हमारे यहाँ के सैनिक सबसे ज़्यादा मुरैना भिंड से जाते हैं, ठीक है, मध्य प्रदेश में।
जी
तो हम तो देखते हैं, मेरे ताऊ जी भी आर्मी में थे, सूबेदार थे, ठीक है ना।
जी
वो भी जो ब्लू स्टार में हाथ में गोली वगैरह लगी थी उनके, ठीक है ना। तो वो भी हमारे घर से आर्मी में ही है, उनको देखते कि बड़े हुए हैं हम तो।
हाँ, आपको कोई इंस्पिरेशन मिलती है अगर आपको मौका मिले जाने का, अगर आर्मी में अगर जाने का?
बिल्कुल, मैं इसी का था, पर वो डिफेंस वगैरह थोड़ा अच्छा नहीं था, तो इसीलिए नहीं।
जी
तो मैं कभी भी अगर कोई करे तो आर्मी पहले फर्स्ट पे मेरे लिए।
जी। आपके लिए रियल हीरोज कौन है?
रियल हो रही है, सभी हैं, देखो एक की अपन बड़ाई नहीं करती, क्योंकि सब पूरी सेना ही अपने लिए काम करती है, नेवी ले लो या एयरफोर्स वगैरह सभी अपने लिए ही है, ठीक है ना। तो सभी इंस्पिरेशन ही है वो तो।
कारगिल दिवस क्यों मनाया जाता है, कुछ आपको जानकारी उस बारे में?
कारगिल दिवस से हाँ, भारत और पाकिस्तान के लिए जो कारगिल युद्ध हुआ था, हाँ, चोटियों पर जो कब्जा कर लिया था पाकिस्तान ने, ठीक है, तो उसी के नाइनटीन नाइंटी एट में हुआ था वो।
जी।
हाँ।
सैनिक हमारे देश की शान है और उन जैसा डेडिकेशन कोई के अंदर नहीं हो सकता। एक सिविल सर्विस भी एक हद तक अब देश की सेवा कर सकता है वो रिटायरमेंट के, लेकिन एक सैनिक होता है वो हर पल करता है, देश की सीमा के अंदर है चाहे देश के अंदर रहे, हर तरह की सिक्योरिटी, एक हद से पार वाली जो डेडिकेशन होती है ना, वो केवल सैनिकों के अंदर होती है, उससे ज़्यादा किसी के अंदर नहीं। और देश में अगर सबसे ज़्यादा शान है तो सैनिकों की ही है। और आज जो मोदी गवर्नमेंट आई है, मतलब उसने भी इसको थोड़ा मोटिवेट किया है और कुछ एक हिंदुत्व वाला कह सकते हैं इंडियन नेशन के लिए, उसके लिए भी उन्होंने थोड़ा बढ़ावा दिया। इससे आज हर एक युवा के अंदर थोड़ा जोश आ रहा है अपने देश के लिए। इससे हाँ, एन डी ए की जी अच्छी खास बात है थोड़ी। और आपके सैनिक तो कुछ हो ही नहीं सकते उनके अलावा, उनसे ज़्यादा कोई।
अगर आपको आर्मी में जाने का मौका मिलता है तो आप जाएंगे?
मैं बिल्कुल जाऊंगा, क्यों हर कोई जाना चाहेगा, मैं नहीं। जिसके अंदर अपने देश के लिए प्रेम है वो जरूर जाना चाहेगा उससे।
जी।
हाँ,
कारगिल दिवस के बारे में कुछ जानते हैं? किसके बीच में युद्ध हुआ था?
इंडिया इंडिया ने कार इंडिया और पाकिस्तान के बीच में हुआ था, जिसमें कि पाकिस्तान ने एक चोटियों पे ऑक्यूपाई कर लिया था कुछ एरिया, तो उसके लिए वो छुड़ाने गए थे। उसमें हमारे देश के बहुत से वीर जवान शहीद हुए थे और आखिरकार उन्होंने अपनी शहादत दे के अपनी अपने देश की रक्षा की थी।
जी।
और आज
शेरशाह एक मूवी आने वाली है जो बारह अगस्त को प्राइम अमेजन प्राइम पे रिलीज होगी, उसके बारे में वो
उसको लेके हम बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं। सब लोगों ने प्लानिंग की है उसको एक साथ बैठ के देखेंगे और उन लोगों के बारे में जानने का थोड़ा मौका।
किसके ऊपर आधारित है, आपको कोई जानकारी या विक्रम बत्रा
एक
बत्रा।
जिनके बारे में जानते हो?
अब उनके बारे में इतना नहीं है, लेकिन देश के बारे में तो एक मतलब इंस्पिरेशन मिलती है, उनसे ज़्यादा इंस्पिरेशन कोई नहीं दे सकता।
जी।
एटलीस्ट हमारा कल पी एस सी का प्री था हमारा, तो हम रात में यही डिसाइड कर रहे थे, हमारा प्री है तो हम इतने वो हो रहे हैं कि इतना सो नहीं पा रहे, इतना टेंशन में, तब उनको पता चलता होगा कि अगली चोटी है कारगिल की, अब अगली चोटी पर अटैक करना है, जी सकते हैं मर सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। तब वो अपने देश की सोच के, अपने परिवार किसी ना सोच के, वो देश के लिए बस वो चोटी के लिए अपनी जान दे सकते हैं। तो आज सिविल सर्विस वगैरह कुछ नहीं है उनके आगे, उनका हौसला ही बहुत है, उनसे ज़्यादा इंस्पायर कोई नहीं कर सकता आपको।
आपके लिए रियल हीरोज कौन है?
मेरे लिए real hero Sam Manekrao.
and जी, उनके बारे में
Sam Sam Manekrao मतलब एक बोल सकते हैं इंडिया पाकिस्तान का युद्ध अगर जीता है तो सैम मानेकराव जैसा और इंदिरा गांधी जैसा, दोनों की जो मिली जुली भगत थी उस जैसा कोई नहीं। सैम मानेकराव, और उन पर मूवी भी आ रही है, विक्की कौशल जी शूट कर, विक्की कौशल जी है उसमें, वो मतलब सैम मानेकराव है मेरे। और बिपिन रावत को भी बहुत आइडियल है ये लोग, one of the best person in ever.
आपकी आ, असली हीरोज को आप कैसे डिफाइन करते हैं, एंटरटेनमेंट या फिर जो रियल हीरोज?
मैं ज़्यादातर अपना इन पे ही ज़्यादा फोकस करता हूँ। एक जो शाही उरी उरी इन लोगों पर ज़्यादा मेरा वो रहता है, क्योंकि इनसे इंस्पिरेशन मिलती है।
अभी ओरी ओरी मूवी भी आई है, जो सर्जिकल स्ट्राइक के लिए आई।
एंटरटेनमेंट से आपका एंटरटेनमेंट हो गया, आप एक साइड चले जाओगे, लेकिन अगर आप कोई मोटिवेट, अगर आर्मी की कोई मूवी देख के आओगे, ऐसी मूवी देख के आओगे, तो आपको एंटरटेनमेंट के साथ साथ आपको एक अपने देश की वीरता के बारे में जानने का मौका मिलेगा और उससे ज़्यादा आपको एक मोटिवेशन मिलेगा कि हाँ वो लोग ऐसा कर सकते हैं यार, उनकी लाइफ में इतना है तो आप भी तो अपनी लाइफ में कोई दर्द कोई है ही नहीं इतना संघर्ष, तब वो इतनी दूर बैठ के अपने देश के लिए कुछ भी कर सकते हैं, तो अपनी लाइफ में तो कोई संघर्ष ही नहीं है उन जितना।
सबसे पहले बताइए सैनिकों के बारे में आपको क्या लगता है, क्या महसूस करते हैं उनकी शहादत को?
कुछ वो अपने हमारे देश के लिए अच्छा ही कर रहे हैं।
जी
हमारे देश की सेवा कर रहे हैं, हमें बचा के रखा है बॉर्डर।
जी।
बस यही। और
और कारगिल विजय दिवस को बारे में कुछ जानते हैं आप? इन दो देशों के बीच में युद्ध हुआ था।
हाँ, पाक पाकिस्तान और इंडिया के बीच में हुआ था।
जी। आ, कितने महीने तक चला था, कुछ जानकारी, या फिर इसको कुछ अलग से नाम भी दिया गया था, ऑपरेशन विजय?
तो नहीं। नहीं, इतना तो नहीं याद, नहीं याद।
नहीं। अभी एक मूवी भी आने वाली है इसके ऊपर, शेर शाह की, उसके बारे में कुछ जानकारी?
हम्म। नहीं, मैं अभी मैं मूवीज नहीं देखता हूँ।
नहीं देखते हो।
नहीं।
अगर आपको आर्मी में जाने का मौका मिला, सिलेक्शन हो जाता है, तो आप जाना चाहेंगे?
हम्म। यस। हमेशा।
वेब दुनिया की टीम जब यूथ के पास में बात करने पहुंची, करीब पचास से साठ लोगों से जब बात करने की कोशिश की तो कुछ गिने चुने लोग ही इस दिवस के बारे में आगे बोलने के लिए आए हैं। यह कहीं ना कहीं एक चिंता का विषय है कि यूथ सैनिकों के बारे में, जिन्होंने देश के लिए कुर्बानी दी, उनके बारे में बोलने से बचते नजर आ रहे हैं। यह एक विचारणीय विषय है जिनके बारे में सभी को जरूर सोचना चाहिए। मैं सुरभि भटेवरा, कैमरा पर्सन धर्मेंद्र सागले के साथ वेब दुनिया इंदौर।
वेब दुनिया की सभी से अपील है कि भीड़ भाड़ से बचें, मास्क पहने व सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें। साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा पालन करें।